गिरीडी लोग सभाचुनाओ को लेकर के आज साम परचार थम जाएगा परचार का जो है आखरी वक्त चल रहा ये तस्वीर देखिए गिरीडी के डुमरी में अब दोनों जो परत्यासी हैं उनके समर्थक जो है वो इस जगा जमा हो गए हैं एक रूट पर ही बाइक रेली न जिनारे लगा रहे हैं कोई जिन्दावाद क्या कैसा रहा परचार बहुत बहुत सांदार रहा बहुत सांदार रिकोर्ट तोर से मुथरा मातो जीत रहे हैं इस बार जगनात मातो परियास में रहें दो बार लेकिन जीतने ने सके लेकिन इस बार मुथरा परसाद मातो रिक पिल्कुल देखिए हमारे सेर आगे हैं और इसलिए ये दोनों आदमी जो है साथ साथ ही चल रहे हैं एक तरफ बीजेपी के लोग हैं आजसू के लोग हैं दूसरी तरफ जेमें के लोग हैं तो ये तस्वीर आप देखिए हजारों की तादाद में लोग जो है बाएक रेली और पैदल मार्च के माध्यम से अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचने की कोशिस कर रहे हैं तो ये आखरी छन जो है चुनाव परचार का चल रहा है ऐसे में अधिक से अधिक ताकत लोग लगाना चाहते हैं दोनों ही प्रत्यासी जो है अपने अपने समर्थकों के साथ सड़क पर उत्रे हुए हैं कोई बीजेपी समर्थक हैं कोई आजसू समर्थक हैं कोई जेमें समर्थक हैं कोई कॉंग्रेस समर्थक हैं कहां जा रहे हैं आप लोग कहां जा रहे हैं किसके समर्थन में आएं परदी सवकद्जिक किसको वोट करना है इस वार केला शाप में तो यह तस्मीर देखिए केला चाहिए किसको मोधी सरकार का काम कैसा लगता है यह पार फिर से मोधी सरकार हम लोग को मोधी चाहिए त्सुरा क्यों नहीं चाहिए हमलोग मोदी हमलोग के लिए बहुत कुछ किये हैं हार घरीब को एक-एक चीज जोरत धा जो पूरा कर दिए है इसलिए हमलोग मोदी सरकारी चाहिए तो यह देखिए बीजेपी और आजयाजो कि समर्थक जो है वो सडक पर उतर चुके हैं है और आज टूंडी से लेकर यहां तक का नौजबान और पहला क्या बुड़े क्या बच्चे सभी का उत्सा चरम पर है ऐसा रहा क्या स्थिती देख रहे हैं गिरीडी में गिरीडी का जो आज जो बैयार है उसको देखके आनुमान लगाओ कि पिछले बार जो हमने गिरीडी देश के अंदर देश के अंदर ये भरोसा इस पस्ट रूप से है और जो आकड़ा हमने एंडिये के अंदर तई किया है 400 सीट का हम लोग निशित पार करेंगा और प्रदेश के अंदर चोदो सीट जीतेंगे जो परश्टाचार एक मुद्दा है ये लोगों के बीच पहुंच रहा है कि बिल्कुल लोगों की गाड़ी कमाई का हिस्सा सत्ता में बैठे लोगों के लिए नहीं क्या यहां मुकाबला किसके बीच देख रहे हैं यह मैंने कहा जूट और वश्टाचार के बीच में मुकाबला है किरीडी का कितना विकास हुआ और कितना बांकी है और क्या करेंगे आगे अगर जीते हैं आपके देश के यह यह आप देखने का लजरिया बदलो यह चुनाओ माइध्धम जरूर संसत के माइध्धम से जात बिलकुल एक तेरा फूल और एक फल तेरा फूल और एक केला यहां से जार्खन से जाएगा सुदेश मैतों जी भी खुद सरक पड़ है और आखरी वक्त में अपनी पूरी ताकत लगा रहे हैं चुनाओ परचार में ताकि अधिक साधिक लोगों तक पहुचा जा सके अपन आएगे हैं वक्त लोगों पिल में पीलर वक्त बच्तिट